त्यार अरब लोगों को आप पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसी कंट्री से लागे इंदुस्तान में कहां रखेंगे? दिल्ली? बॉम्बे? भोपाल? जगा कहां है? उनको नौकरियां क्या देंगे? मुझे एक बात बताएं, आप में से किस-किस के पास अच्छी नौकरी है कोई एक मिनिट, आप क्या एंप्लॉइमेंट देंगे? वो खाएंगे क्या? वो पहनेंगे क्या? एक तो हमारे पास वोट करने के लिए अलग काड है, आधार काड का क्या यूज है? डिमॉनिटाइजेशन क्यों हुई? आइम सॉरी, बट अगर हम एक चाय बनाने वाले को देश पकड़ा देंगे तो ये होगा. हम सबसे सबसे बड़ी गलती ये हुई है कि हमने जिस गवर्मेंट को इलेक्ट किया है, इस बाइट इस बाइट इस बाइट इस इन देश. जो डिशरी क्या कर रही है? तो आप देख रहे हैं? मैं law student हूँ. मैं constitution जैसे subjects को पढ़ती हूँ. ये जो कहते हैं ना कि बच्चे terrorist है. जो सुबह लोग बैठके चाय पे ये subjects के बारे में पढ़ते हैं ना कि news पढ़ते हैं, policy आई. हम पूरी पूरी रात बैठके उन policies को बन आते हैं. हम study करते हैं, हम research करते हैं और हम implement करते हैं. तो तुम हमें बताओ कि हम क्या कर रहे हैं? और हम जो protest कर रहे हैं, बिल्कुल गलत नहीं है. कोई मुझे बता दे कि ये गलत है, मैं तो आपको मूर्स समझूगी. इसमें गलत क्या है? आपको descent में और आपको… आपने पुलिस का अभी नाम लिया कि पुलिस क्या कर रही है? जैसे जेनियों की गटना होई है, कहीना कहीं पुलिस पर एक बड़ा आरोप लग रहा कि पुलिस ने ठीक से काम नहीं किया. तेके मैं आपको एक बात बताते हूं, मैं फादर इस पुलिसमान, आइम अ कश्मी ठीक है? ठीक है? मुझे पता है पुलिस वाले का काम क्या है? बिकाज आइव बीन रेस्ट बाइव पुलिस ओफिसर मैसेल्फ. एक पुलिस वाले का काम नहीं है कि वो युनिवर्सिटी के अंदर एंटर करके 15 दिसेंबर और 5 जानवरी की रात को और शाम में क्या हुआ है? मैं बिलकुल कंडेम करती हूँ उस हरकत को. 15 को आप जामिया के अंदर आते हैं. I was a part of the protest. आप अंदर आते हैं, आप बच्छों को लाठी चार्ज करते हैं. आप कहते हैं कि हमारे पास permission थी. और फिर जब पास्तारी को आप युनिवर्सिटी के अंदर जाते हैं, आप गु लेकिन हम बेवकूफ तो नहीं है ना. आप हमारे मूँ पे आके हमको बता रहे हो कितना और बेवकूफ बनाओगे जन्ता. लोग ये तो जान दे हैं कि पुलिस तो सरकार करेंडर में होती है. और जैसे सरकार आदेश करेगी वैसी पुलिस काप करेगी. जो देश खतम होगा. आप हिंदू-मसल्मान को बाट रहे हो. इस इस दे मोस्ट सिख थिंग वन केंडू. कहीं ना कहीं जो आप ये जीजे बीजेपी कर रहे हैं, दारा थीन सो सत्तर हो, तीन तालाग हो. मैं आपको एक बात बदाती हूँ. मैंने कल राद में बैठके बीजेपी का मैनिफेस्टो पड़ा है. बीजेपी के मैनिफेस्टो में तेरा चाप्टर है. बीजेपी के मैनिफेस्टो में तेरा चाप्टर में स्टार्टें के दस चाप्टर में डुएलपमेंट, विमन, से यह भी सब कुछ बताया गया था, बट हम इंदुस्तानी, मैं खुद, मैंने किसी पार्टी का मैंने फेस्टो नहीं पड़ा है, हमने ये चीज पड़ी ही नहीं, हमें नहीं पता था, अब जब जाके मैंने पड़ा तो मुझे रियलाइज हुआ कि विमेन सेफटी और ड्वेल अगर आपकी कोई बहन है, है आपकी बहन है, आप उसको रात में दो बज़े निकलने दोगे भार, पहले भी निकलने दे सकते थे, सरकार की बात छोड़ो, आप दे सकते हैं, रात में दो बज़े अपनी मा को अकेले सड़क पर निकलने दोगे, मैं तो नहीं निकलने प्रोटेस्ट में हूँ तो उनकी जान खतम होना है। प्रोटेस्ट में प्रोटेस्ट में प्रोटेस्ट में होना है। यह हिंदुस्तान का फ्यूचर है। यह जो आप देख रहे होना है। प्रोटेस्ट में प्रोटेस्ट में प्रोटेस्ट में होना है। क्या फाइदा है से डिग्री का। मोदी जी ने कॉंस्टिटूशन की कसम खाई दी। कॉंस्टिटूशन को बरभाद करने की नहीं। आप लोगों को लाने की बात कर रहे ह। और रखोगे कहां अपने लोग आपसे खुश नहीं है। तो इसमें कहिना के लगता है उनकी बिचारधारा एंसी है वो लोग तो इस चीज़ पर काम करना चाहते नहीं बात तो है नहीं। वो तो चाहते यहीं थे। देखो मैं आपको एक बाल दजाती हूँ। आप मैंसे किसको पता है BJP का evolution कैसे हुआ है। BJP पार्टी बनी कैसे कि 70s के टाइम पे जब emergency आई थी तब ABVP ग्रूप बनाया था अरुन जेटली सर ने जब वो D.U. में L.A.L. भी कर रहे थे। उन्होंने एक student movement शुरू करा था जिसके बाद BJP government established हुई। वो लोग खुद इस तरीके से limelight में आये। उन्होंने इस पूरे प्रोटेस्ट के basis पे अपनी पार्टी को establish करें। ना one difference जब उनकी पार्टी थी इंद्रा गांदी ने उनके ओपर ना पुलिस वाले छोड़े। और मैं पुलिस वाले छोड़ना बोलूँगी पेज़ वो कुत्तों से कम नहीं है इस वक्त। ना उनके ओपर पुलिस वाले छोड़ेगा ना उनके ओपर डंडे बरसाएगा। इनफाक्ट उन्होंने जैप्रबास नरायन को उठा गे एक पूरी government गिरा दी। और आप हमें भंदा रहे हो कि आप क्या कर रहे हो। हमारे पास दिमाग है, हमारे पास एजूकेशन है। And that is our weapon. We use it. हम हेट्रेड नहीं फैलाते हैं। हम पढ़ते हैं, we teach and we preach. This is what we do.